नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Apni Class में। दोस्तों, यदि आप अभी कक्षा दसवीं और बारहवीं के अंदर आए हो और दोस्तों आप 2022 में बोर्ड परीक्षाएं देने वाले हो तो दोस्तों आपका बड़ा सवाल तो यही होगा कि हमारी 2022 के अंदर बोर्ड परीक्षाएं हो पाएंगी या फिर नहीं हो पाएंगी, क्योंकि दोस्तों 2022 में जो नई शिक्षा नीति है वो दोस्तों पूरे देश में लागू होने जा रही है। तो ऐसे में दोस्तों आपका बड़ा सवाल तो यही है कि हमारी board exams होनी है या फिर नहीं होनी, क्या हमें बिना परीक्षा लिए ही promote कर दिया जाएगा और पास कर दिया जाएगा। तो दोस्तों आपको मैं इस वीडियो के अंदर सारी जानकारी दूंगा कि आपका 2022 में सिलेबस है वो कम होने वाला है या फिर नहीं होने वाला, और साथ ही आपकी परीक्षाएँ क्या दोस्तों दो बार होने वाली है, और साथ ही आपकी जो परीक्षाएँ हैं उनको सरल बनाया जाएगा या फिर नहीं बनाया जाएगा। ठीक है, जितने भी दोस्तों नई शिक्षा नीति के अंदर बदलाव हुए हैं वो आपको मैं सारे बताने वाला हूँ। दोस्तों तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं लिखा हुआ है कि हमारे जो प्रधानमंत्री हैं श्री नरेंद्र मोदी जी, उनका दोस्तों पूरा आश्वासन है कि 2022 में नई शिक्षा नीति है वो पूरी तरह से लागू हो जाएगी। जी हाँ दोस्तों, 2022 में नई शिक्षा नीति है वो लागू होने वाली है, ऐसा दोस्तों हमारे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी मानते हैं। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि नई शिक्षा नीति के अंतर्गत आपकी दसवीं और बारहवीं की बोर्ड परीक्षाएँ होंगी या फिर नहीं होंगी। तो देख सकते हैं इसमें ये न्यूज़ है कि अब दसवीं में फेल होने का डर खत्म है, क्योंकि दोस्तों दसवीं की जो बोर्ड परीक्षा है वो दोस्तों 2022 में नहीं होगी। जी हाँ दोस्तों, नई शिक्षा नीति है वो दोस्तों साफ साफ कहती है कि दसवीं की बोर्ड परीक्षाएं हैं वो दोस्तों ना कराओ, क्योंकि दोस्तों दसवीं का विद्यार्थी है वो बहुत ही मासूम होता है और उसको इस उम्र में टेंशन देना बहुत गलत बात है। ठीक है, तो इस प्रकार से दोस्तों दसवीं की बोर्ड परीक्षा नहीं होगी, केवल दसवीं के विद्यार्थियों की जो परीक्षा है वो दोस्तों स्कूल लेवल पर होगी। क्या होगी दोस्तों? केवल और केवल स्कूल लेवल पर आपकी परीक्षा है वो होने वाली है, आपकी बोर्ड परीक्षाएं नहीं होंगी और आपको किसी भी विद्यार्थी को फेल नहीं किया जाएगा। तो देखिए फेल होने का डर है वो दोस्तों अब खत्म हो जाता है दसवीं के विद्यार्थियों का। दोस्तों अब केवल यहाँ पे कक्षा बारहवीं की परीक्षा है वो होने वाली है, बोर्ड परीक्षा। ठीक है, तो इस प्रकार से ये नई शिक्षा नीति है उसमें ये पहला बड़ा बदलाव है। दोस्तों तो इसमें आप देखिए लिखा हुआ है कि जो भारत के अंदर नई शिक्षा नीति लागू की जाएगी इससे दोस्तों भारत का जो एजुकेशन सिस्टम है वो पूरी तरह से बदल जाएगा। दोस्तों तो इसमें आप देखिए लिखा हुआ है कि जुलाई में ही लागू होगी नई शिक्षा नीति, यानी कि दोस्तों जुलाई 2021 के अंदर नई शिक्षा नीति है वो लागू हो जाएगी। और दोस्तों नई शिक्षा नीति के अंदर दूसरा बड़ा बदलाव ये है कि दोस्तों आप कक्षा ग्यारहवीं के अंदर कोई भी सब्जेक्ट है वो चुन सकते हो। ठीक है, तो देखिए इसमें लिखा हुआ है कि अब नई शिक्षा नीति के तहत होंगे एडमिशन, यानी कि दोस्तों अब जितने भी एडमिशन होंगे 2022 की बोर्ड परीक्षा के लिए वो दोस्तों यहाँ पे नई शिक्षा नीति के अंतर्गत लिए जाएंगे। ठीक है, तो इसमें दसवीं बोर्ड तो यहाँ पे ख़त्म हो चुकी है, केवल यहाँ पे बारहवीं बोर्ड की परीक्षा है वही ली जाएगी। तो देखिए यहाँ पे मैं आपको जो न्यूज़ बता रहा था वो ये है कि नई शिक्षा नीति लागू करते हुए संकाय की बाध्यता है वो समाप्त कर दी गई है। यानी कि दोस्तों यदि आप अभी कक्षा ग्यारहवीं और बारहवीं के अंदर आए हो और दोस्तों यहाँ पे आपको इतिहास सब्जेक्ट पसंद है और साथ ही आपको फिजिक्स सब्जेक्ट है वो पसंद है, तो आप जानते हैं कि इतिहास जो है वो आर्ट्स का है और जो फिजिक्स जो है वो साइंस का है। दोस्तों ये दोनों के दोनों क्या हैं, अलग अलग संकाय हैं। लेकिन दोस्तों नई शिक्षा नीति कहती है कि आप दोनों संकायों के किसी भी सब्जेक्ट को आपस में जोड़ सकते हो और कोई भी सब्जेक्ट है वो पढ़ सकते हो।
तो देखिए, अब विज्ञान की पढ़ाई करने वाले छात्र इतिहास व भूगोल जैसे विषय हैं वो भी चुन सकेंगे। यानी कि दोस्तों इतिहास के साथ में आप फिजिक्स भी पढ़ सकते हो, केमिस्ट्री भी पढ़ सकते हो और बायोलॉजी भी पढ़ सकते हो। उसी प्रकार से भूगोल के साथ में दोस्तों आप अकाउंटेंसी भी पढ़ सकते हो, इकोनॉमिक्स भी पढ़ सकते हो, जो भी सब्जेक्ट है वो आप पढ़ सकते हो। तो दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ कि 2022 में जो एग्ज़ाम्स होंगे उसमें दोस्तों आपका सिलेबस है वो कम होने वाला है या फिर नहीं होने वाला। तो इसमें आप देखिए लिखा हुआ है कि 2022 के एग्ज़ाम में जो सिलेबस है वो कम होगा या फिर नहीं, ठीक है। तो दोस्तों आपको बताना चाहता हूँ कि 2022 में जो सिलेबस है वो लगा है एनसीईआरटी का। कौन सा लगा है दोस्तों? एनसीईआरटी का सिलेबस लगा है। और दोस्तों आपका जो सिलेबस है वो इस साल दोस्तों स्कूल ना खुलने की वजह से 40 परसेंट कम होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, 40 परसेंट आपका सिलेबस है वो रिड्यूस किया जाएगा, कम किया जाएगा, ठीक है दोस्तों। ये जो बात है वो दोस्तों हमारे केंद्रीय शिक्षा मंत्री डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक जी ने कही है। तो इस प्रकार से आपका सिलेबस कम होगा। और दोस्तों जो संकाय की बाध्यता है वो ख़त्म कर दी गई है। आप कोई भी सब्जेक्ट चुन सकते हो जो भी आपका मनपसंद है। और दोस्तों नई शिक्षा नीति है उसी के तहत अब जो एडमिशन है वो होने वाले हैं। और साथ ही अब की बार दसवीं बोर्ड परीक्षा है वो ख़त्म हो गई है। और दोस्तों जुलाई के अंदर जो नई शिक्षा नीति है वो लागू हो जाएगी। दोस्तों तो इस प्रकार से यदि आपको मेरी ये नई शिक्षा नीति में जो भी बदलाव हुए हैं उसकी जानकारी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो दोस्तों हम मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।